Hello everyone, I am Pawan from TCML and in this video हम आपसे बात करने वाले हैं Carbohydrate Metabolism के ऊपर। और देखिए इस वीडियो के अंदर हम एक चार्ट ड्रॉ करने वाले हैं जो कि आपको अभी सामने दिखाई दे रहा होगा। एंड इस चार्ट के अंदर हम उन सभी पाथवे को कवर करेंगे जिन्हें हम कहाँ पढ़ते हैं Carbohydrate Metabolism के अंदर। और देखिए इस वाले चार्ट के अंदर हम कवर करने वाले हैं galactose metabolism, glycolysis, fructose metabolism, gluconeogenesis, glyconeogenesis, glycogenolysis, Rappaport pathway, Cori's cycle, उसी के साथ हमारा एच एम पी पाथवे हो गया, उसको भी कवर करेंगे, then uronic acid pathway. Overall बहुत सारे पाथवे हम कवर करने वाले हैं। और देखिए जिस बंदे ने ये पूरा का पूरा चार्ट बना लिया ना Carbohydrate Metabolism वाला, उसको ना अंदर से फीलिंग आएगी, मतलब कि उसके माइंड में एक मैप बनेगा कि हाँ यार इस तरह से ग्लूकोज इंटर किया, इस तरह से एच एम पी पाथवे बना, इस तरह से यूरोनिक एसिड पाथवे चलता है, इस तरह से Glycolysis चलता है, Galactose Metabolism कैसे होता है, Fructose Metabolism कैसे होता है। ओवरऑल आपके माइंड में ना एक मैप बनेगा। और देखिए एक बात मैं अभी क्लियर कर दूं कि इस वाले चार्ट को बनाने में थोड़ा टाइम लगेगा, या फिर बोल दीजिए जो हमारी वीडियोज़ है वो थोड़ी लंबी हो सकती है, बट मज़े की पूरी गारंटी है। और देखिए जैसे ये पूरा चार्ट कंप्लीट होगा ना, तो हम क्या करेंगे, इस चार्ट को हमारी ऑफिशियल वेबसाइट एनमेडर डॉट कॉम पर अपलोड कर देंगे, ताकि आप वहां से इसे डाउनलोड कर सकें और इसका प्रिंट आउट निकाल सकें। एंड अगर कोई स्टूडेंट डिजिटल नोट्स में इंटरेस्टेड हैं तो जो ये Carbohydrate Metabolism वाला चार्ट है ना, इसके हमने डिजिटल नोट्स भी बना रखे हैं। देखिए मैं बोला ना यार अभी एच एम पी पाथवे हो गया, this is uronic acid pathway, आप यहाँ देख लीजिए, this is gluconeogenesis, ये क्या हो गया Rappaport, Cori's, P H M P shunt, this is glycogenes, glycogenolysis, glycogenesis. Okay, overall हमने ओवरऑल हमने पूरे के पूरे Carbohydrate Metabolism के डिजिटल नोट्स भी बना रखे हैं और इन्हें भी हम कहाँ अपलोड करेंगे, हमारी ऑफिशियल वेबसाइट एनमेडर डॉट कॉम के ऊपर। ओके, एंड अब हम आते हैं हमारे चार्ट के ऊपर। हाँ तो देखिए अब हम स्टार्ट करते हैं हमारा Carbohydrate Metabolism का चार्ट। एंड देखिए हम डेली कार्बोहाइड्रेट में क्या-क्या खाते हैं, या तो हम दूध पियेंगे मतलब लैक्टोज खाएंगे, ओवरऑल लैक्टोज क्या है, कार्बोहाइड्रेट है ना, या फिर हम क्या खाएंगे, डायरेक्ट ग्लूकोज खा लेंगे, या फिर हम क्या करेंगे, फ्रूट्स खाते हैं। एंड फ्रूट्स में कौन सा कार्बोहाइड्रेट होता है, हमारा फ्रक्टोज। मैंने जो भी बोला उन्हें यहाँ पर लिख देता हूँ। और देखिए इस पूरे चार्ट के अंदर जहाँ जहाँ मैं जी लिखूंगा ना, कैपिटल जी लिखूंगा, इसका मतलब क्या है, ग्लूकोज। ओके, एंड ग्लूकोज और गैलेक्टोज ये दोनों मिलके क्या बनाते हैं, लैक्टोज। तो मैं यहाँ क्या लिख रहा हूँ, लैक्टोज, जो कि किस में होता है, मिल्क के अंदर। हाँ तो देखिए मैंने यहाँ क्या लिखा, मिल्क। मिल्क के अंदर क्या होता है, लैक्टोज। और जो लैक्टोज होता है वो आगे जाके दो पार्ट में टूटता है, पहला होगा गैलेक्टोज, दूसरा होगा ग्लूकोज। ओके, Sorbitol इसे आप रहने दीजिए। एंड अब हम आते हैं फ्रक्टोज के ऊपर। एंड फ्रक्टोज को हम कहाँ खाते हैं, फ्रूट्स से।
हाँ तो देखिए मैंने यहाँ पर फ्रूट्स लिखा है और फ्रूट्स के अंदर क्या होती है, हमारी फ्रक्टोज होती है। ओके एंड देखिए अब हम क्या करते हैं, इसको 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 मतलब ग्लूकोज, Sorbitol और फ्रक्टोज, इन तीनों को आपस में इंटरकनेक्ट करते हैं। एंड देखिए अगर आपने हमारी Sorbitol Pathway वाली वीडियो देख रखी है तो हमने वहाँ क्या बताया था कि हाइपरग्लाइसीमिक कंडीशन के अंदर जो ग्लूकोज है वो Sorbitol में चेंज होगा, देन Sorbitol फ्रक्टोज में चेंज होगा। ओवरऑल मैं किसकी बात कर रहा हूँ, Sorbitol Pathway की। एंड इसकी डिटेल वीडियो अपलोड हो गई है और मैं आपको एक बार चार्ट दिखा देता हूँ। तो this is our Sorbitol Pathway chart. और देखिए मैं इसी पूरे चार्ट की बात यहाँ पे कर रहा हूँ। This is glucose, this is Sorbitol, this is fructose. Okay, तो मैंने यहाँ वही लिख रखा है, जी मतलब ग्लूकोज, Sorbitol और फ्रक्टोज। तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर एरो लगा देता हूँ। हाँ तो देखिए मैंने यहाँ क्या लिखा है, Sorbitol या Polyol Pathway, P A T H मतलब पाथवे। एंड इसके अंदर क्या होता है, जो हमारा ग्लूकोज है वह Sorbitol में चेंज होगा एंड then जो Sorbitol है वह फ्रक्टोज में चेंज होता है। ओके, एंड इसके बाद हम क्या करते हैं, पूरा का पूरा Glycolysis लिखते हैं। Glycolysis मतलब कि ग्लूकोज का मेटाबॉलिज्म कैसे होता है। और देखिए यार Glycolysis this is very common चीज़, मतलब आप सबको आती होगी। तो मैं स्पीडली Glycolysis के अंदर जितनी भी स्टेप्स होती है उन सभी के नाम यहाँ पर लिख देता हूँ ताकि आप सभी का भी ज़्यादा टाइम ख़राब ना हो और ये वाली वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो। ओके, हाँ तो देखिए मैंने यहाँ पर पूरा का पूरा Glycolysis ड्रॉ कर दिया है। और देखिए आपको पता होगा कि जो Glycolysis होता है उसके अंदर होती है टेन स्टेप्स। तो अब हम उन टेन स्टेप्स को देखते हैं। और देखिए मैं कैमरा थोड़ा जूम कर लेता हूँ ताकि आपको चीज़ें सब कुछ समझ में आए। हाँ तो देखिए पहले स्टेप के अंदर क्या होगा, जो ग्लूकोज है वह किस में चेंज होगा, ग्लूकोज सिक्स फास्फेट में, glucose six phosphate. Second step के अंदर glucose six phosphate fructose six phosphate में चेंज होगा। देखिए इस चार्ट में कहीं भी आपको अगर कैपिटल जी दिखाई दे उसका मतलब क्या है, ग्लूकोज। कैपिटल पी अगर दिखाई दे उसका मतलब क्या है, फास्फेट। कैपिटल एफ अगर दिखाई दे उसका मतलब क्या है, फ्रक्टोज। ओके, तो थर्ड स्टेप में क्या होगा, fructose six phosphate fructose one six bis phosphate में चेंज हो गया। अगली वाली में क्या होगा, ग्लिसरेल्डिहाइड थ्री फास्फेट में चेंज हो गया। अगली वाली में क्या होगा, वन थ्री बिस फास्फोग्लिसरेट में चेंज हो गया। अगली वाली में क्या हुआ, थ्री फास्फोग्लिसरिक एसिड में चेंज हो गया। अगली वाली में क्या होगा, टू फास्फोग्लिसरिक एसिड में चेंज हो गया। अगली वाली में क्या होगा, टू फास्फोइनोल पाइरुवेट में चेंज हो गया। Then pyruvic acid P M में चेंज हो गया। और ये क्या है, लैक्टिक एसिड एल ए। ओके, तो मैं एरो लगा देता हूँ। हाँ तो देखिए मैंने यहाँ पर पूरी की पूरी एरो लगा दी है। और Glycolysis के अंदर टोटल कितनी स्टेप्स होती है, टेन। तो अब हम नंबरिंग कर देते हैं। तो this is number one step, number two, number three, this is number four, This is number five, six, seven, eight, nine and this is ten step. Okay, और देखिए इन टेन स्टेप में से जो पहली, तीसरी और नवी, मतलब वन थ्री नाइन, ये तीनों स्टेप क्या होती है, इरिवर्सिबल होती है, मतलब एक ही साइड होगी, और बची सारी स्टेप क्या होगी, रिवर्सिबल, मतलब उल्टी सुल्टी कैसे भी हो सकती है। तो मैं इन तीनों को क्या करता हूँ, हाईलाइट कर देता हूँ ताकि हमें याद रहे कि Glycolysis के अंदर वन थ्री नाइन ये तीनों स्टेप क्या होती है, इरिवर्सिबल होती है। तो मैं इसे ऐसे ब्लू से मार्क कर रहा हूँ, मतलब इरिवर्सिबल है। एक तीन, this is number three and this is number nine. Okay, और बची सारी क्या होगी, रिवर्सिबल होगी, मतलब उल्टी सुल्टी, ये भी reversible, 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 reversible. Okay, I hope आप समझ गए होंगे। एंड अब हम बात कर लेते हैं फ्रक्टोज के मेटाबॉलिज्म की, मतलब कि जो फ्रक्टोज का मेटाबॉलिज्म होता है वह नियर अबाउट ग्लूकोज जैसा ही होता है। तो मैं इसकी पूरी की पूरी स्टेप लिख देता हूँ, फिर एक्सप्लेन करूँगा। हाँ, तो देखिए मैंने यहाँ पर टोटल चार नाम लिखे हैं। एफ वन पी मतलब फ्रक्टोज वन फास्फेट, जी इसका मतलब क्या है, ग्लिसरेल्डिहाइड, जो यहाँ लिखा है ना ग्लिसरेल्डिहाइड, एज it is यहाँ पे छाप देना। एंड ये वाला क्या है, ग्लिसरेल्डिहाइड थ्री फास्फेट, और डी एच ए पी मतलब ये वाला ही है, di hydroxy acetone phosphate. Okay, और हम यहाँ पर क्या करते हैं, एरो लगा देते हैं। तो हमारा फ्रक्टोज चेंज होगा किसमें, फ्रक्टोज वन फास्फेट में। देन इसके बाद ये चेंज होगा ग्लिसरेल्डिहाइड में और डाई हाइड्रोक्सी एसीटोन फास्फेट में। एंड उसके बाद जो ग्लिसरेल्डिहाइड है ये चेंज किस में होगा, ग्लिसरेल्डिहाइड थ्री फास्फेट में। एंड देखिए glyceraldehyde three phosphate, dihydroxy acetone phosphate, इन्हें आप कहाँ पढ़ते हो, यहाँ पर देखिए ना, glyceraldehyde three phosphate and dihydroxy acetone phosphate. Overall आप मेरी बात समझ गए होंगे कि जो फ्रक्टोज है ना, पहले वह इन दोनों में चेंज होगा, मतलब इससे ये बनेगा, इससे ये बनेगा। ओवरऑल फ्रक्टोज पहले इसमें और इसमें चेंज होगा, एंड then इसके बाद ये दोनों कहाँ चले जाएंगे, हमारे Glycolysis के अंदर। ओवरऑल इन दोनों के बाद की जो स्टेप है ना, वो कैसी होगी, Glycolysis वाली, मतलब यही होगी, one three B P G, three P G A, two P G A, यही चलेगी। ओके, आई होप आप समझ गए होंगे। तो मैं इसे यहीं पर फिनिश कर रहा हूँ। और देखिए यहाँ पर आप टोटल दो क्लिनिकल पढ़ते हो, दो एंजाइम वाले, मतलब कि जो पहला वाला होता है ना, यहाँ पर कौन सा एंजाइम होता है, फ्रक्टोकाइनेज, और यहाँ पर कौन सा होता है, एल्डोलेज बी। तो मैं पहले एंजाइम के नाम लिख देता हूँ, फिर उनके क्लिनिकल बताऊँगा। हाँ, तो देखिए मैंने यहाँ पर दोनों एंजाइम के नाम लिख दिए हैं। पहली वाले स्टेप में कौन सा होगा, फ्रक्टोकाइनेज, एंड अगली वाली में कौन सा होगा, एल्डोलेज बी। एंड अगर इस वाले एंजाइम की डेफिशिएंसी हो जाए तो क्या बोलेंगे, फ्रक्टोयूरिया। एंड अगर इस वाले एंजाइम की डेफिशिएंसी हो जाए तो उसका क्लिनिकल क्या बनता है, फ्रक्टोज इंटॉलरेंस।
हाँ तो देखिए मैंने यहाँ पर दोनों क्लिनिकल लिख दिए हैं। पहला वाला क्या है, फ्रक्टोज यूरिया, मतलब इसमें क्या होता है, फ्रक्टोकाइनेज एंजाइम की डेफिशिएंसी हो जाती है, जिसके कारण फ्रक्टोज का जो क्वांटिटी है वो बढ़ जाती है। एंड ये क्या है, फ्रक्टोज इंटॉलरेंस, इसमें एल्डोलेज बी की डेफिशिएंसी हो जाएगी। ओवरऑल जो फ्रक्टोज का मेटाबॉलिज्म है वो अफेक्ट होगा। एंड ये सब हम क्या पढ़ रहे हैं, Fructose Metabolism, तो यहाँ पे लिख लेना। हाँ तो देखिए मैंने यहाँ पर एफ मेटा लिख रखा है, मतलब Fructose Metabolism. ओके, पूरा नाम आप लिख लेना। एंड अब हम आते हैं गैलेक्टोज के मेटाबॉलिज्म के ऊपर। और देखिए जो गैलेक्टोज का मेटाबॉलिज्म है वो भी नियर अबाउट ग्लूकोज और फ्रक्टोज जैसा ही होता है। मतलब न्यू कि अगर आप गैलेक्टोज का मेटाबॉलिज्म, ग्लूकोज का मेटाबॉलिज्म और फ्रक्टोज का मेटाबॉलिज्म तीनों को एक साथ पढ़ो तो आपके लिए चीज़ें सिंपल होगी, आप कभी भी कंफ्यूज नहीं होगे कि यार इसमें क्या था, इसमें क्या था। ओके, तो पहले मैं गैलेक्टोज मेटाबॉलिज्म की पूरी की पूरी स्टेप लिख देता हूँ एंड then फिर मैं बाद में आपको एक्सप्लेन करूँगा। हाँ तो देखिए मैंने यहाँ पर गैलेक्टोज मेटाबॉलिज्म से रिलेटेड कुछ चीज़ें लिखी है। एंड सबसे पहले क्या होता है, जो गैलेक्टोज होता है ना वो किस में चेंज होता है, गैलेक्टोज वन फास्फेट में। देखिए आप पहले लिख लो, फिर मैं क्या करूँगा, तीनों का कंपेरिजन करूँगा, गैलेक्टोज वाला, ग्लूकोज वाला और फ्रक्टोज वाला। उसके बाद आपके लिए चीज़ें सिंपल हो जाएगी, आपको रटना नहीं पड़ेगा। ओके, तो गैलेक्टोज मेटाबॉलिज्म के अंदर सबसे पहले ये किस में कन्वर्ट होता है, गैलेक्टोज वन फास्फेट के अंदर। Then फिर गैलेक्टोज वन फास्फेट किस में चेंज होता है, हमारे ग्लूकोज वन फास्फेट के अंदर। देखिए मैंने यहाँ बोला था ना, कैपिटल जी मतलब क्या है, ग्लूकोज, कैपिटल पी मतलब क्या है, फास्फेट, कैपिटल एफ मतलब क्या है, फ्रक्टोज। एंड जो ये लास्ट वाली स्टेप है इसके अंदर क्या होता है, यूडीपी ग्लूकोज किस में चेंज होता है, यूडीपी गैलेक्टोज में। देखिए जी ए एल, जी ए एल इसका मतलब क्या है, गैलेक्टोज। ओके, तो इसमें क्या हुआ, ग्लूकोज गैलेक्टोज में चेंज हो गया। तो चलो ये कर दिया हमने। एंड अब आपके माइंड में एक क्वेश्चन जरूर आया होगा कि सर ये यूडीपी ग्लूकोज कहाँ से आया। तो देखिए ये आता है Glycolysis से, मतलब कि जो ग्लूकोज सिक्स फास्फेट है ना ये किस में चेंज होगा, हमारे ग्लूकोज वन फास्फेट में। एंड then फिर ग्लूकोज वन फास्फेट किस में चेंज होगा, हमारे यूडीपी ग्लूकोज के अंदर। ओके, और यही पूरा का पूरा क्या है, हमारा Galactose Metabolism. देखिए मैं इस चार्ट के अंदर कहीं भी एंजाइम की बात नहीं करूंगा। अभी हमारा एम क्या है, आपके माइंड में एक मैप बनाना कि इस तरह से गैलेक्टोज का मेटाबॉलिज्म होता है, ग्लूकोज का इस तरह से होता है, एच एम पी पाथवे ऐसे बनता है, यूरोनिक एसिड ऐसे बनता है, Cori cycle, gluconeogenesis, Krebs cycle, इन सभी का हम बताएंगे ओवरव्यू, सारों में बताएंगे इंटरकनेक्शन कि कैसे आपस में ये कनेक्ट होते हैं। ओके, एंड ये क्या है, Galactose Metabolism, तो लिख देता हूँ। हाँ तो देखिए मैंने यहाँ क्या लिखा है, गेल मेटा यानी कि Galactose Metabolism, और इसका क्लिनिकल क्या होता है, गैलेक्टोसीमिया।
हाँ तो देखिए मैंने यहाँ क्या लिखा है, गैलेक्टोसीमिया। मैं थोड़ा जूम कर लेता हूँ। एंड देखिए गैलेक्टोसीमिया ये क्या होता है कि जो गैलेक्टोज मेटाबॉलिज्म के एंजाइम होते हैं ना, मतलब कि इस वाले स्टेप के अंदर भी कोई एंजाइम होगा, इस वाले स्टेप के अंदर भी कोई एंजाइम होगा, और जो हमारा यूडीपी गैलेक्टोज है ये यूडीपी ग्लूकोज में चेंज होता है, तो यहाँ पर भी यानी कि इस वाले स्टेप में भी कोई एंजाइम होगा। ओवरऑल मैं यहाँ पर किसकी बात कर रहा हूँ, तीन एंजाइम की बात कर रहा हूँ। कौन कौन से? This is number first enzyme, this is number second. देखिए जिसे मैं फर्स्ट बता रहा हूँ उसे आप फर्स्ट ही लिखना। This is number second and this is number third enzyme. Third enzyme क्या कर रहा है, यूडीपी गैलेक्टोज को यूडीपी ग्लूकोज में चेंज कर रहा है। तो इन्हीं एंजाइम की डेफिशिएंसी से क्या हो जाता है, गैलेक्टोसीमिया। एंड अगर गैलेक्टोसीमिया हो गया तो ओवरऑल हमारे ब्लड के अंदर गैलेक्टोज की क्वांटिटी बढ़ जाएगी। क्यों बढ़ गई? क्योंकि इसका मेटाबॉलिज्म नहीं हो पा रहा है एंजाइम की डेफिशिएंसी के कारण। और देखिए इसकी डेफिशिएंसी से क्या होता है, कैटरेक्ट। कौन सा कैटरेक्ट होगा? Metabolic cataract. मेटाबॉलिक क्यों बोला? क्योंकि भाई ये क्या है, this is carbohydrate metabolism chart. Metabolism का चार्ट है, एंजाइम की डेफिशिएंसी से कैटरेक्ट हो रहा है, तो कौन सा होगा? मेटाबॉलिक कैटरेक्ट। या फिर बोल दीजिए कि मेटाबॉलिक कैटरेक्ट के अंदर भी कौन सा होगा, गैलेक्टोसीमिया वाला कैटरेक्ट, क्योंकि देखिए यहाँ पर भी तो कैटरेक्ट होता है। अब इसकी बात करेंगे। ओवरऑल यहाँ पे क्या हो रहा है, मेटाबॉलिक कैटरेक्ट। और जो मेटाबॉलिक कैटरेक्ट होते हैं ना वो बहुत सारे होते हैं, तो मेटाबॉलिक में भी कौन सा, गैलेक्टोसीमिया वाला। तो मैं यहाँ क्या लिख रहा हूँ, गैलेक्टोसीमिया कैटरेक्ट। हाँ तो देखिए मैंने यहाँ क्या लिखा है, गैलेक्टो, मतलब ये पूरा नाम यहाँ लिख देना गैलेक्टोसीमिया कैटरेक्ट। एंड देखिए इस वाले कैटरेक्ट का एक और फेमस नाम है और वो क्या है, ऑयल ड्रॉपलेट कैटरेक्ट। हाँ तो देखिए मैंने यहाँ लिख दिया है oil droplet cataract. Okay, and ये क्या है, this is the type of metabolic cataract. Metabolic cataract मैं शॉर्ट में लिख रहा हूँ। ओके, एंड अब इस वाले पे आते हैं। तो देखिए मैंने यहाँ बताया था this is our sorbitol pathway chart. यहाँ मैंने बताया था कि यहाँ पर कौन सा होता है, डायबिटिक कैटरेक्ट। क्यों होता है? Due to accumulation of sorbitol. देखिए अक्यूमुलेट इन सेल, जिससे क्या हो गया, हमारी सेल फेल कर गई, फूल गई और क्या हो गया, डायबिटिक कैटरेक्ट हो गया। तो मैं यहाँ पर क्या लिख रहा हूँ, डायबिटिक कैटरेक्ट, इसका क्लिनिकल। हाँ तो देखिए डायबिटिक कैटरेक्ट इसकी बात कर ली। एंड ये क्या है, एक टाइप का मेटाबॉलिक कैटरेक्ट। क्यों है? क्योंकि this is the chart of carbohydrate metabolism, enzyme की डेफिशिएंसी से कैटरेक्ट हो रहा है। ओके, तो this is the type of metabolic cataract. और आप इसे कहाँ पढ़ोगे, थर्ड ईयर के अंदर, मतलब ऑप्थेल्मोलॉजी के अंदर, मेटाबॉलिक कैटरेक्ट। ओके, ये हो गया। एंड देखिए अभी मुझे इस चार्ट के अंदर एच एम पी पाथवे की बात करनी है, यूरोनिक एसिड पाथवे की बात करनी है, रेपोपोर्ट साइकिल की बात करनी है जो कि आरबीसी में होता है, उसके बाद ग्लूकोनियोजेनेसिस की बात करनी है, ग्लाइकोनियोजेनेसिस की बात करनी है और ग्लाइकोजिनोलाइसिस की बात करनी है और क्रेब्स साइकिल की बात करनी है। ओवरऑल बहुत सारी चीज़ों की बात करनी है और उन सभी चीज़ों को हम कहाँ ड्रॉ करेंगे इसी चार्ट के अंदर। और फिर फाइनली हम एक ओवरव्यू बताएंगे आपको कि इस तरह से ये होता है, इस तरह से ये होता है। ओके, तो जो आज की वीडियो है वो यहीं पर फिनिश होती है। एंड वीडियो के लास्ट में मैं एक और बात बोलूँगा कि अगर आपको इस वीडियो को देखने के बाद अंदर से फीलिंग आई हो कि हाँ यार मज़ा आ गया, तो इस वीडियो को लाइक और इस वीडियो पर कमेंट करके ज़रूर जाना, क्योंकि मैं हर बार आपसे बोलता हूँ कि वीडियो पर जितने ज़्यादा लाइक होंगे, वीडियो पर जितने ज़्यादा कमेंट आएंगे, तो इन सबसे क्या होता है, हमारी टीम मोटिवेट होती है कि हाँ यार वीडियो आपको पसंद आ रही है। और देखिए वीडियो के कमेंट सेक्शन में वो बात लिखना जो वीडियो को देखकर आपको फील हुआ हो। ओके, एंड अब हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के ऊपर।